दादी नानी के चमत्कारी टोटके कपूर आपको बना देंगे मालामाल। नंबर एक, अगर जीवन साथी के साथ मनमुटाव बना रहता है तो बेडरूम में कपूर की गोलियाँ रखकर सोएँ। इस उपाय से आपके अपने पार्टनर के साथ संबंध मधुर होंगे। नंबर दो, अगर काफ़ी मेहनत के बाद पैसा नहीं कमा पा रहे हैं तो शुक्रवार को लाल गुलाब के साथ कपूर का टुकड़ा जलाकर माँ दुर्गा के आगे रखें। ऐसा करने से सफलता मिलेगी। नंबर तीन, तंत्र साधना में सात्विक कार्यों के लिए कपूर का महत्वपूर्ण स्थान है। विभिन्न प्रकार के लेप और तिलक में कपूर का प्रयोग किया जाता है। आरती और दीप में भी यह अत्यधिक प्रभावशाली माना जाता है। नंबर चार, घर में पूजा के समय इष्ट देवी की आरती करते समय कपूर का प्रयोग करें। इससे सभी प्रकार का दोष समाप्त होता है। तामसी साधना को छोड़कर अन्य साधनाओं के हवन में कपूर का प्रयोग इसके प्रभाव को बढ़ा देता है। नंबर पाँच, रात में अगर बुरे सपने आते हैं या डर लगता है, ऐसे में अपने बेडरूम में कपूर जलाकर सोएँ। इससे नकारात्मक ऊर्जा खत्म हो जाती है। पति पत्नी के बीच मनमुटाव चल रहा है तो घर में कपूर जलाने से फायदा होता है। नंबर छः, शनिवार को पानी में कपूर और चमेली का तेल डालकर स्नान करें। इस उपाय से शनि दोष दूर होता है, साथ ही जीवन में आ रही अड़चन दूर होती है, वहीं आर्थिक स्थिति में सुधार होता है। नंबर सात, जन्म कुंडली में कालसर्प या पितृदोष होने पर जातक की तरक्की में रुकावट आती है। इन दोषों से मुक्ति पाने के लिए घर में सुबह, शाम और रात में कपूर जलाना चाहिए। नंबर आठ, कपूर वास्तु दोष दूर करने में बहुत उपयोगी है। इसके लिए एक कटोरी में थोड़ा सा कपूर वास्तु वाले दोष पर स्थान पर रखें। जब कपूर खत्म हो जाए तो वहाँ दोबारा कपूर रख दें। कुछ दिनों तक ऐसा करने से वास्तु दोष धीरे-धीरे दूर हो जाएगा। नंबर नौ, यदि आपके काम में अक्सर बाधा आती है तो घर में सुबह शाम कपूर जलाना चाहिए। इससे घर का वातावरण शुद्ध होता है। कपूर जलाने से घर में सुख शांति बनी रहती है। नंबर दस, अगर घर का कोई सदस्य लंबे समय से बीमार है, ऐसे में घर में रोज शाम के समय कपूर जलाना चाहिए। ऐसा करने से घर में मौजूद नकारात्मक ऊर्जा खत्म होती है।
नंबर ग्यारह, यदि आपके विवाह में बाधा आ रही है, छः कपूर के टुकड़े और छत्तीस लौंग के टुकड़े लें। इसमें हल्दी और अक्षत मिलाकर माँ दुर्गा को आहुति दें। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार इस उपाय से जल्द विवाह का योग बनता है। आपको ये जानकारी कैसी लगी? अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thanks for watching.